सामने देख रहे हैं जिस तरह से ये जो सूरज देवता हैं सूरज देवता ढल रहे हैं मतलब साम हो रही है और सूरज अस्थ हो रहा है मेरे पीछे भी आप देखेंगे तो ये यमना नदी आपको दिखाई पड़ रही है ये यमना नदी पश्चिम की तरफ से आती है और ये के साथ-साथ हम आपको बता दे कि जिस तरह से भारतिय राजनीत में 2024 का चुनाओ है यूटन तो नदी का दिखाई दे रहा है जनता किस तरफ देख रही है इन सब की परताल एवीपी न्यूज आज करता है जिस तरह से इटावा की धर्ती अपने आप में अलग है यहां पर मै इटावा लोगसवा भी मैनपुरी लोगसवा को लेकर समाजवादी पार्टी भारतियंता पार्टी और बहजन समाज पार्टी पूरी ताकत लगाए है आज भी ऐसा ही हुआ जिस तरह से प्रधान मंत्री नरेन बोदी जी का भी प्रोग्राम पांस तारिक को लगाया जा र समाज पार्टी के मुखिया अखले से यादव अपनी पत्नी डिंपल के लिए पूरी ताकत लगाए हैं बहजन समाज पार्टी की मुखिया मायावती जो सिप्रशाद यादव हैं वहां उनको लेकर आज एक चुनावी जनसवा करने पहुंची बेसिक क्या-क्या मुद्दे हैं क्या-क्या चीजे हैं चुकि यहां जिस तरह से हाई प्रोफाइल सीट हो गई है मैनपुरी उसको लेकर हमारे साथ हम आपको पैनल दिखा दें कि तीन लोग हैं हमारे साथ आज के पैनल में मैं उनसे तारुक कराता हूं सामने जो बीच में हैं हमारे साथ वो सचेन और दाइनी तरफ हरिसंकर पठेल जी है अपना दल से और जो जिने कहते हैं अपना दल एस तो आज तीन लोग हमारे साथ हैं और पीछे हमारे दोनों साइड आप देखेंगे जनता जनारदन है ये वो जनता है जो जनता सब जानती है और सीधे-सीधे अपने नेताओं से सवा पूछती है तो इस तरह से हमारे दाहिने और बाएं जिस तरह से पब्लिक भी है और पीछे गैस्ट हैं तो सबसे पहले मैं चलता हूं नवीन सक्सेना जी के पास चुकी चुनाओं में पहला प्रस्ट विपक्ष से वनता है जो विपक्ष लगातार सरकार को घेरती है तो पूरा परिवार लगा हुआ है अधिती है और चाचा शियुपाल यादब भी लगातार जा रहे हैं बीजेपी सीधे-सीधे कह रही है कि समाजवादी पार्टी को महनपुरी में इस बार डर लग रहा है इसलिए पूरा परिवार लगा 1984 में जब रविन सिंग चोहान खड़ी थे तब से लेके आज तक 40 वर्ष तर समाजवादी पार्टी चाए वो दलत मधूर किसान पार्टी की रूप में रही हो लोग दल की रूप में रही हो चाए जनता दल के रूप में रही हो इनका मैंना ये देखा है मेरी जो महनपुर आराम से और जगे देखो मैंनपुरी तो 3-4 लाग से मैं पहले भी जिता कि रही हैं राष्टी राजनीत आप कर रहे हैं समाजवादी पार्टी में क्या मुद्दे है मैंनपुरी के और मैंनपुरी से लगे हुए इटावा और कन्नौज चुकि जिस तरह से इटावा के पर पर लड़ रहे हैं और यहां मा उनकी पत्नी डिंपल्य आदव लड़ नग देखें यहां और यहां पर कोई रोजगार की साधन नहीं और दूसरा यहां घो का जो फिल्कुल जो निवह विप्हुर गार है और यहां पर आपराताप्री केमाओन अन। लेकिन मैंनपुरी के लिए कहा जाता है जैसे समाजबादी पार्टी मुलाइम सिंग यादब भी वहां से सांसद रहे और परिवार के लोग सांसद रहे डेवलप्मेंट तो सुरुआ से नहीं हुआ होगा सीधे सीधे बीजेपी का आरोफ है कि इस छेत्रों का अगर पूरा विकास जो मैंनपुली जिला और इटाबा जिला में हुआ हो चाप पैरा मेडिकल इस्टिटूट हो एंस वह आपका जिए बना गया सैफी में पूरा चारों तरफ कन्योंज मंदें शेत्र का विकास विकास हुआ उतना विकास नहीं हो पाज जितना जिनता को लगातार चाहे भाजपा हो या कोई राजने तिकदल अब आप भाजपा के चोला पहन कर बाकाइदार बोट मांग रहे हैं जस्वंत नगर में लगातार आपकी तस्वीरें आती हैं किस तरह से चुनाओ को देख रही भी जिपी इस बार आप देख रहे हैं कि पूरे देश सब्सक्राइब कोटाला हो तूजी स्पेक्ट्रम गोटाला हो या पर कई ऐसे गोटाले रहे कि अगर गिनाना सुरू कर दिये जाएं तो रात हो जाएगी कोटाले बंद नहीं हो सकती वहीं अगर समाजवादी पार्टी के राष्ट्य अध्शादर ने अखलेश आदव जी सब्सक्राइब के साथ सही नहीं रहा और अब मैं कभी जीवन में गठबंदन नहीं करूंगा कॉंग्रेश पार्टी से और उनकी कथनी और करनी में कितना फर्क रहता है पूरा उत्तरप्रदेश देख रहा है दूसरी तरफ आप देखिए कि परवारबाद इस तरीके से हा यादमों की बात की जाए तो केबल पांच यादमों को टिकेट मिली है वो किस परवार से हैं यह बताने की जरूरत किसी को नहीं है सब समझदार है आप देख रहे हैं अभी आपने बताया कि राश्टियद्द जी की बेटी अखलेश जी की वेटी परश्यार कर रही है और लगतार आप देखिए कि कोई भी उन्हें पूरे उत्तर प्रदेश में से असी सीटों में से कोई यादम नहीं मिला जबकि भारती जनता पार्टी ने पूरे देश में 26 टिक्टें यादमों को दिए तो आप देखिए कि परवारबाद का तबका यह कैसे अटाएंगे कोई कि मौका नहीं है इनके पास और रही बात विकास की बात की जाए या पार्टी कैसे आंगे बढ़ रही भारती जनता पार्टी कि नीत और नियत बहुत अच्छी हैं इस तरह से देख रहे हैं कि डेवलपमेंट तो समाजवादी पार्टी कह रही है कि हमने अपने आकर आ कर जो मैनपुरी इटावा और खन्नो जो छेतर है उसमें विकास कराया बाजपा कहती है हमने लगातार विकास कराया आप लोग किस तरह से देख रहे हैं और क्या मार्क कोई नहीं बने और सेफ़ाई का मैंपुरी वाला तो मार्क अभी भी बन रहा था मैं अभी भी देख रहा हूं तो इस सरकार में भी बन रहा है यह सरकार तो चारों तरफ बना रही है इसमें मानी नरेंद मोदी जी का सबसे बड़ा हाथ है कि वो देखिए 15 कि दूरी प जूट बोलना तो जबान में है आज कल लेकिन यह सत्ता है विकास अगर देखेंगे एक नहीं कई तरह कि विकास हुआ है भाई सयोगी दल है कह रहे हैं विकास हुआ है लेकिन इन सब के लिए तो हमें जनता जनारदन तक भी जाना चाहिए पबलिक के लोग भी है हमारे दो सब फोरनो पार्टियां कर णैस को किस तरह से लेखते हैं यह तो सब अपने हशाब से बोलती है लेकिन वह्तपूल वात यह है किस पर हुआ ढूब दूखी डुखी क्या सब्सक्राइफ, ये तो मार्केट में GST का बहुत बड़ा उनके उपर प्रभाव है उपर से ये मार्केटिंग इस्पेक्टर जे इस्पेक्टर जितने भी घूम रहे सब दलाली और वो सब दुनिया भरकांट पर यह तो आरोप पहले भी सरकारों पर लगाया जाता था पहले भी यह सब पहले सब ऐसा ही होता लेकिन अप्रत्रूब प्रमालत है अब लोग परिशान है बहुत दुखी है नेतपूर बात यह ब्यापारी परिशान है यह इनका कहना व्यापारी परिशान है आप तो यूवा है और साहिद कुर्टा वर्ता भी पर आज पूरे तरह से राजनीत में उतर सब्सक्राइब क्या है कि हमारी उमर पर कुर्ता बेने खड़े हैं तो मुद्दा सबस्टा बढ़ा तो बिरोजगारी है ना दूसरी सब्सक्राइब बड़े खड़े इस्टार पिचारक जी इन्होंने विका कि कौन सी रोड़ बनी तो मुझे थोड़ी से हसी आई लेकिन म सब्सक्राइब कोई नहीं मैं उस तरब चल्मी क्रिंग लोगाइन दान है मैं लोगों के पास आता हूं किया नाम है आका च्ञेब जी होती है लोगों परेशान किया जाता है बीजेपी पारटी गुंड़ी फिर्ट खतम हो गई है ऑच्छा गुंड़ी खतम हो गई है आप बताओ क्या नाम है आपका विपन क्या मुद्दे हैं इस बार मुद्दे हैं समाज वा किस तरह का मुद्दा देख रहा है सुनो तो समाज वादी पार्टी ने गुंड़े पालने का काम किया है चाचा बूल ले थे अभी मुक्तार अंजारी अतीग एमत समाज वादी पार्टी ने अब बड़ी जगह पर जा रहे हैं मुझे इस छेत्र के बारे में बताओ कि यहां के मुद्दे क्या है बेसिक कुछ नहीं कि सब खतम हो गया इनका कहना है कि भाजपा सरकार आई सब खतम हो गया मैं और लोगों से भी पूछ लेता हूं हाँ वही क्या नाम है आपका प्रवीन कुमार प्रवीन भाई यह बताइए इस बार चुनाओं में मुद्दे क्या है जो बोटर बड़ा सुस्त दिख रहा है पह बोटर की लोगों है उन लोगों पूछा है उन्हें यहीं बताया कि अपने अपने चीजह होंगी तो मुद्दे तो कुछ होंगे इस बार चुनाओं में मुद्दा क्या है अब बहुत देर से मुश्कुरा रहे हो मुद्दा क्या करते हैं अपके इस बार आपके इसाफ से मेहगाई मुद्दा है आप बता भई जी मेरे असाफ से जो परवार बाज चल ना है सवाजारी उप्लाटी का वो नहीं होना चाहिए और जितने विकास का कार होना चाहिए विकास मैन है लेकिन भाई आपके परोसी कह रहे है कि इस बार महंगाई एक मुद्दा है ने अपंगार्दा ने अपनी बात कह रहे हूं जिस तरह से जंता अपनी बात कहर रहे हैं कोई यह कह रहा है कि इस सरकार में सुरक्षा मिली है वो 좌तम लोग भी थे जिसके लिए कि पीडिये को लेकर समाजवादी कारपाटी कहती है पीडिये का ख्याल रखा रहा है पिछ्रा दलित और संक्या कुन के साथ दोगों मैं आपको इस्तष्ट कर दो दस साल से तो इनकी सरकार है और दस साल से जितना रुपया गिरा है जितना गिराप गिरा है साइध ही पूरे विस्वम किसी दिस पर भाजपा कि मैं त्रेपन नेता ऐसे गुना सकता हूं जिनिक सब परवारबाद है टोटल अभी गिंती से और जात बात कर रहें डिमपले लड़का की बहू जैविर सिंग खुद बदायक खुद मंतरी खुद पालियमेंट लड़ रहे परवारबाद जोड़ोगे यह सब चीजह कहके अपनी बार को आप इगनोर नहीं कर सकते हो आपने जो महगाई करिए जो आप जो आप नेमन चूद देना चाहते हैं किसाब हम पा का कहना है कि बहुत ग्राफ तेजी से गिरा है सुरक्षा और लोगों के अंदर मुख्य मुद्दा नहीं नहीं गिरा आप रुप्य देखो कहां पहुंच गया पहुंच गया प्रवाद की जाए मैलाओं की सुरक्षा की नहीं कोई सब्सक्राइब बढ़ा है समाधादी पार्टी का पहले तो प्रत्यक्ष गोटाला बता दू राजनी चुड़ दू एक पुर्टाला बना दू नेताईयर अच्छा मंती रहे हैं उसको आईके गुज्रार रहे उसमें एक एक गोटाला बता दू और अभी सरकार जन्ने दो भी महन सरकार को लेकर घेर रही है कि मन स्रकार में पता नहीं हूगा जानकारी में बता दuुष के लिए अधर गठवंधन की सरकार ती और गठवंधन के साथ सब्सक्रांट के समाजबादी सांजबादी पार्टी के और उनहीं उन्हीं के बज़े से सरकार चली और उसी सरकार में तूजी इस्पेक्ट्रम जैसा बहुत बड़ा गोठाला हुआ जिससे आम गरीब की बात भी कह रहे हैं आपके विरोधी नेता लगातार आप देख रहे हैं कि जब से प्रधानमंत्री आदनी स्री नेजित मोधी जी भले है आपने देखा हुआ कई वरसों तक दो-तीन वरसों तक कोरोना रहा इस देश ने कोरोना जैसी मामारी को जहला और कई ऐसे आर्थिक संकट भी आई जिनें पूरा देश देख रहा है लेकिन देश के प्रधानमंत्री ने इन सब का बड़ी मेहनत के साथ बड़ी सांदार तर है कि कोरोना काल में भी सरकार ने काम किया और लगातार दस साल डेवलप्मेंट हुआ देश का नाम बढ़ा जब राजा जो है घलत होता है तो प्रजा को संकट मिलता है प्रकुराना काल उनके सामने आया इस सब यह भी प्रमान मिला राजा क्या था पहली दूसी बात जो ख सब्सक्राइब तको बिलगूल दिनीयक्ता लेकिं। लेकिन जिस तरह से कहना है कि बहुत सारे दलों को साथ लेकर जब आपकी सरकार केंदर में रही तो और बहूं सारा ब्रेषटा चार भी रहाँ पत्रकारम स्जादा माझ जानते हैं मनमाथ सीं गबरिमेंट में जो तो इसमें हमाई समाथवाधी पाठी बहुत समर्तन के वाइस थे तो मेरी सरकार जब भी रहेगी मेरा मंतिर उसमें कैमेंट बैठेगा कोई गलत पास नहीं हुगा समाजवादी पार्टी बहुत अच्छी थी अच्छी है और आगे भी अच्छी रहेगी और मुझे तो यह लग रहा है बिल्कुल बहुत ज्यादा जो कुछ गलतियां आ गही थी वो भी सफाई होती जा रही ह पिछली बार जो डिमपल यादब जीती है उसके पीछे स्रधानजली सभी किसाप थी तो इस बार चुनाव असली में है और इस बार जनता समाजवादी पार्टी का गुरूर खतम कर रहे है नवासी में उद्य प्रताब जीते एक्क्यानवे में फिर दो प्रताब जीती चा में नौ में भी सपाझी तुर्दा में फिर सपाझी चौदा मप्र उप चिनाव में बठाधर सपाझी और सफाझी सपाझी कैरा शिप्ते atrás थेरा जोग beitव सबने इसे दुर्य है इसे दुर्ग को तोड़ने के लिए बीजे पी पूरी प्राण मंतरी का भी आरकम लग ली प्रधान मंतरी नहीं अंतर राष्टी प्रधान मंतरी प्रधान लगया है उससे और लोग ना रहा है जान जाएंगे जे लोग आ रहे हैं हमारे घर को खतम करने जे लोग आ रहे हैं वहां से जुवाला चलती है जे छेत्र कंणोज और मैंपुरी और अटावा और फ्रोजाब योगी दल है आप किस तरह देए इस बार जो देखने को मिलेगा वो आश्चर शक्त करेगा जाहिर सी बात है वो समय दूसरा था जबर जस्ती गुंडे के बल पे गुंडे एक बल पे और लोगों को प्रिलोवन देख करके पूरी सरकार जुटे आती थी पूरा घर का कुनवा जट जाता था इस बार भी अब बेटी तक उनकी जट गई है प्रिचार में सिर्फ इसका मतलब है कि वो हार रहे हैं तब इस बज़ेérence से बेटी को भी लगाए तो कहरे लगातार हम जीते ही आते हैं अब बेटी तो परिवार वो है वो अलग चीज़ जीते आ रहे हैं लेकिन अब समय जो है सूरज डला है साम हो चुकी है इनका भी अस्त हो चुका है सूरज धिमे धिमे करके जाँर राजनेतिक गर्माट कैसे जो बाजपा जीती है ऐसा नहीं है गड़ इताबा की वी सीट जो लगाता जा चुकी है और इताबा की वी सीट को तो यह छूई नहीं सकते जो जिस जीते थे उससे कई गुना ज्यादा प्रिश्छत बढ़ा करके जीतेंगे इस वार भी डाक्टर रामसंकर कटे लिया का सदसरी बचरा है तो आप इससे अंदाई लगा चकते हैं कि किस तरीके से लोग परेशान है समझवादी पाइटी के और मोदी जी किस तरह से देश में आप है अच्छा यह आपका कहना है मैं थोड़ा से जनता से इसी बात पर पुछ लूँ आप बताएं कुछ कहना चार और जो हम लोग टेक्स देते हैं सब देते हैं और जो इसका यह सब जो आप बताएं पहले तो मैं सचिन भया की बात पर आता हूं हमारे बड़े भाई जैसे हैं भया ने का कि कोविड में क्या हुआ तो मैं बता दू कोविड में कोवी शील्ड की नाम से वैक्सीन निकाली पूरी 200 क्रोट रॉपे की लूट हुई पूरी 200 क्रोट रॉपे की लूट एक आतर रुपे की नहीं और फूरी लूट हो गया है बाजपा के खाते में घई ठीक कोवीड बेडे को वैक्सीन ती उसको परमीशन नहीं ती लगने की जब बड़त सरकार कह रही है कि लोगों की बात पूरी हो जाने थी जब उनकी वैक्सिन चली गई तो आप इस बात को अंदाज लगा लिए परमीसन ना होते हुए पर लग दी गई ठीक दोसों को टूपर वो चलेगी फिर भाईया पर आते हैं उन्होंने का कि उनकी घर के नातिन और वो बेटी वेगरा सब लगे हुए है उनको पसंद कर रहे हैं भाजपा के लोग सब लगे है प्रदान मंत्री से लेकर नीचे तक उखरान मंत्री का प्रदान मंतरी क्यों आते हैं आपका भी तो पूरा परिवार लग अपनी पुराना दुर्ग जब गिनाया जा रहा था आपके समाजवादी पार्टी के नेता कह रहे हैं कि हम लगातार जित्ते आ रहे हैं म 무었 पीपारय पाइध जो बता रहे तो लोग अपनी इच्छा से समाज स्रीवार में उतर रहे हैं जिसकी चारज समाज के लिए ही हितकारई होगा समाज के लिए इतकारी हो आप बताओ बेसिक मुद्दे क्या है पूरी तरीके से हतास नरास हो चुकी है समाजारी प्राइटी में पूरी से इसलिए पूरे परवार को एक साथ जोड़कर सभी परिचार में लगे हुए हैं पूरी तरीके से अपना किला बचाना चाह रहे हैं ने किला बचने वाला नहीं दिए क्या इस्तिती इसवार में पूरी में बताओं किमप्ली सब्सक्राइब करता हूं जैसे मैं लोगों सब्सक्राइब करता हूं तो आप मेरे पूरे परवाफ पूरा में निमर्द करता है इसी पकार से बोबी परवार मदद करता है उप बता और भाप भी खुद बहुत देर से मोबाइल चला रहे थे क्या सूटी करते रहोगे कि मुद्दे की बारे में बताऊ नहीं मैं अब पढ़ रहा हूं आप ग्रेज़एशन कर रहा हूं अच्छा बहा ने मुझ बहा ने अभी बताया कि जब समाजवादी पार्टी यहां पर थी तब यहां पर टोटल 18 से 20 नेशनल हाइवे थे अभी मैं बहुत सकता हूं कि अभी प्रेजेंट में कितने आप बता सकता है बताइए आप अब नमबर नमबर अच्छा इस बार मुद्धे क्या है आपके साथ नहीं इस बार मुद्धे यही जो में अभी जितना काम वह रहा हैं अभी वही कंटीनी होना चीए अभी कोई भी काम जब होता है डेवल्प के साथ सब्सक्राइब समाजवाधी पार्टी और बारती अंता पार्टी बेसिक मुद्दों की बात हो रही है हाँ बेसिक मुद्ध ही अभी हर पार्टी को development के लिए टाइम लगता है अभी 10 साल हुआ है काफी development हुआ है अभी आगे टाइम पे भी आएगी और development और बढ़ेगा एंड जितना मैं कह सकता हूं में मतलब अभी के development से काफी ज्यादा सैटिसफाइड है आप किस तरह से देख रहे हैं चुनाव में यही है कि अभी इतनी बेरोजगार हो चुका है यूथ बेरोजगार हो चुका है यह तो जनता जनारदन कह रही है अब मैं फाइनल पर आ जाता हूं तो आप सब से फाइनल आप से बात करेंगे सचिन जी किस तरह से क्या-क्या मुद्दे जैसे जनता जनारदन कह रही है कि विरोजगारी मुद्दा है यह मुद्दा है आप लोग किस तरह से मैनपुरी और आसपास को इस बार मुद्दे इसमें है सब पूरा देश द्धुर दुनिया देख रही है अधनी मुद्दी जी की तरफ बड़ी नजरें बड़ी निगाएं भरी नजरों से उमीद वरी नजरों से देख रहा है इस बार मुद्दी जी प्र सबसे पहला कार रूस और यूक्रेन का युद्ध जो चल ला था उसे रुकवा करके 40,000 युबाओं को जो भारत के थे उन्हें तो ले करके आए और भारत का जंडा ले करके और भी देशों के युबा निकले इससे बड़ा काम कौन कर सकता विस्तुमें इससे बड़ा काम कौ करते इंता पार्टी अपने जीत के दावे कर रही है सहयोगी दल भी कह रहे हैं कि अंतर रास्टी लेविल पर काम हुआ है और उसको देश दुनिया ने देख वाइनल कमें जंता के हिसाब से कोई काम नहीं हुआ इनको धर्मों में अनुवाद पहलाना बैवनस्ता पैदा क करना और दस साल इनके करिया कलापों को जंता देख चुकी है अब इनको कहीं रुकने वाला मामला नहीं जित दूसे पार नहीं है मुस्किल से दूसर बहुत मुस्किल है ग्रहमंत्री जी प्रेस कॉन्फरेंस भी करके यह बोल चुके हैं कि 400 की तरफ हम बलूब बढ़ रहे अब वो मुद्धा सुरू कर दिया मंगल सूत्र में जिसने अपनी पतनी को पताने का कर दिया हो अपना मंगल सूतर जीत कैसे देख रहे हैं जीत ही नहीं तोटल हार 400 हार दिली साफ तोटल खत्म तो यह देखा आपने यह जनता जनारदन है हर नेता अपने दावे और कम हुआ है वहीं ABP News भी अपील करता है कि पहले मतदान फिर कोई काम तो सबसे पहले तो आप सब लोग मतदान के लिए निकलें नेता और जनता नेताओं तो अपने दावे और वादे करेंगे ही नेड़े आपको सुनाना है आपके नेड़े से ही अगली सरकार का तै होना है अ आज के लिए बस इतना ही आगे फिर हम दिखाएंगे किसी नई चौपाल में और अपने नेताओं का हाल और जनता इस बार किन मुद्दों के साथ अपने नेताओं से पूछेगी सवाल कैमरामेन अमोल कठेरिया के साथ अमित पिश्रा ABP News इटावा